हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से welcome है हमारे यूट्यूब चैनल sabkesab पे। फ्रेंड्स, आज के इस tutorial में मैं आपसे ये डिस्कस करूंगा कि inside clipping mask कैसे किया जाता है, inside clipping mask का यूज़ क्या होता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर मैं इलिप्स टूल का सिलेक्शन करूं यहाँ से, तो ऑल्ट प्रेस करके एक सर्कल बनाया और इसका कलर मैं आई ड्रॉपर टूल से ये कलर फिल कर दिया। ओके, और इसका स्ट्रोक मैंने बढ़ाकर 20 पॉइंट्स कर दिया। ओके, अब अगर मैं inside clipping mask करना चाहूँ, यानी inside clipping mask का मतलब ये होता है कि जो भी मैं करूँ ये इस सर्कल के अंदर होना चाहिए, इस सर्कल के बाहर नहीं होना चाहिए। यानी कि बाहर भी अगर जा रहा है लेकिन क्लिप होने के बाद दिखाई दे सिर्फ अंदर की चीज़ें, बाहर जो चीज़ें आ रही हैं वो बाहर। जैसे अब अगर मैं यहाँ से एक इलिप्स टूल और लूँ और इस तरह से मैं ड्रॉ करूँ तो ये बाहर की चीज़ें भी दिखाई दे रही हैं। बाहर की चीज़ें ना दिखाई दी जाए और सिर्फ अंदर की चीज़ें दिखनी चाहिए, उसे करने के लिए हमें clipping mask की ज़रूरत पड़ती है। तो clipping mask कैसे यूज़ करते हैं इसे देखते हैं। इसे यूज़ करने के लिए clipping mask आप सिलेक्शन टूल पे आएँ और इसे सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे सबसे नीचे में एक टूल है ड्रॉ इनसाइड, इसे कहते हैं ड्रॉ inside clipping mask. इसको जब आप क्लिक कर लेंगे तो इसके बाहर एक सर्कल बना देगा इस तरह से। इसका मतलब ये हो गया कि मैं अब जो भी ड्रॉ करूँगा वो इसके अंदर ही दिखाई देगा, बाहर की चीज़ें दिखाई नहीं देंगी। अब अगर मैं यहाँ से इलिप्स टूल फिर से लूँ और यहाँ पे आने के बाद अगर एक और इलिप्स टूल मैं बनाऊँ, यहाँ पे मैं ड्रिबल का एक लोगो बना रहा हूँ, जिससे आपको ये समझ में आ जाएगा कि लोगो भी बन जाएगा हमारा और ये भी पता चल जाएगा कि inside clipping mask कैसे करते हैं। ये हो गया। अब इसे आप सिलेक्शन टूल पे आएँ और ऑल्ट प्रेस करके एक इसकी कॉपी बना लें इस तरह से। शिफ्ट प्रेस करके अगर करें तो सीधी बनेगी, ये बन गई। अब एक और सर्कल बनाएंगे, यहाँ से ऑल्ट प्रेस करके बनाएं, ऑल्ट एंड शिफ्ट इस तरह से। अब देखिए ये जो फिल कलर है ये इसका जब मैं बंद करूँगा तो हमें सिर्फ आउटलाइन दिखेगा इस तरह से।
तो हमारा इनसाइड, जब मैंने बाहर की चीज़ें, अब जब मैं यहाँ पे लेके जा रहा हूँ तो देखिए बाहर का ये सर्कल दिख रहा है, यहाँ लेके जाऊँगा तो ये बाहर का ये सर्कल का लाइन दिखेगा और इस पर लेके आऊँगा तो ये दिखेगा। लेकिन मुझे जो दिख रहा है आउटपुट वो सिर्फ दिख रहा है अंदर की चीज़ें, बाहर की चीज़ें ये मुझे दिख नहीं रही है, सिर्फ अंदर की चीज़ें दिख रही है। तो इस तरह से इनसाइड ड्रॉ clipping mask के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट होता है। इसका आप बहुत ही यूज़फुल यूज़ कर सकते हैं लोगो डिज़ाइन करने में या illustrator में काफ़ी जगह पे इसका यूज़ किया जाता है। और अब अगर मैं इसका सिलेक्शन कर लूँ, सिलेक्शन करने के बाद रोटेट टूल पे आइए और इसे आप अगर 45 डिग्री अगर इसे मूव कर लें, 45 ऑलमोस्ट, तो ये ड्रिबल का एक लोगो बन गया हमारा। इस तरह से ड्रिबल का लोगो आप बना सकते हैं। तो बहुत ही आसान था किस तरह से हमें clipping mask करना चाहिए। तो ये inside clipping mask है और clipping mask पे मैं एक कंप्लीट tutorial लाऊंगा जिसमें आपको तमाम तरह से वो मैं बताऊं कि कैसे clipping mask किया जाता है illustrator में, वो उन चीज़ों को मैं डिस्कस करूंगा। तो ये एक छोटा सा tutorial मैंने बताया इसलिए क्योंकि हमारे एक दोस्त ने पूछा कि कैसे inside clipping mask किया जाता है, तो इसीलिए मैंने ये इन चीज़ों को क्लियर कर दिया कि inside clipping mask अगर करना हो तो आप इस तरह से inside clipping mask कर सकते हैं। तो हमारा tutorial कैसा लग रहा है, आप पहले के जो भी ट्यूटोरियल्स मैंने आपको अपलोड किया है अपने यूट्यूब चैनल पे, उन सभी को आपको देखने के बाद कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। और ट्यूटोरियल्स अच्छे लग रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमें हौसला दें ताकि मैं आगे और भी अच्छे से अच्छे ट्यूटोरियल्स बनाता रहूँ आप सभी के लिए। तो आज के इस एपिसोड के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much friends.